पूस्कार मैं हूँ धर्मेंद और आप है हाजिपूर नीज टुड़े के साथ आज तेज प्रताप यादव अपने पुराने छेत्र महुआ पहुंचे थे महुआ में उनका जोड़दार तरीके से स्वागत किया गया कारेकरताओं के साथ साथ कई तरीकों से उनके साथ रोट और जोपर पट्टी में अचानक गारी से उत्रे और सीधे जोपर पट्टी के ताब दौर कर चले गए और जब रिटर्न हो रहे थे तो उनके साथ सैक्रों कारेकरता पहुंचे और वो धान की खेत को धांगते हुए आ रहे थे जिस पर किसान नाराज हो गया और उसी जगा का गाली देने लगा जिसे तेजब्रताब ने अपनी कारेकरताओं को समझाया और कारेकरता मानने को तयार नहीं थे जिसमें किसान गाली देना शुरू कर दिया क्योंकि उनका फसल बरबाद हो रहा था जिसको लेकर किसान गड़िया तो उनके गाड़ने भी किसान को समझा प्राजित कर दूंच आप 17ज्न हरौ और भागने लगे अ तो मैंने उन्से पूंचा कि आप दौर क्युल लगा रहे हैं दोर बीरोधियों के पराजित करने के लिए लगा रहे हैं पूरा मामला क्या इस रिपोर्ड में देखिए इस रिपोर्ड में देखिए वहाँ नीजे जाकर निरक्षन करने के लिए पूद गए उनके साथ साथ करीब सैकरों की संख्या में करेकरता भी उनके साथ उसी अंदाज में उसी तरीके से पूद गए लेकिन करेकरताओं से परशान होकर तेज परताब यादब वहाँ से भाग खरे हुए क्योंकि करेकरता उनकी तस्वीर उनके साथ अपनी सेलफी लेना चाहते थे और सेलफी से परशान होकर करेकरता से परशान होकर तेज परताब वहाँ से फिर दौरन लगाना शुरू कर दिया और वहाँ से जल्द जल्द निकलना चाह रहे थे लेकिन कारेकरता उनको छोड़ना नहीं चाह रहे थे उनके सांथ सेल्फी लेने की हुर लगी हुई थी मेडिकल कॉलेज का निरेक्शन करने के बाद तेज़ प्रताप यादव सीधे गौसाला पहुँचे और उनके सांथ सेकरो कारेकरता भी गौसाला हैं पहुँच गए लोगों की भीर को देखकर कई लोगों ने कारेकरताओ को हटाने का प्रयास किया लगी कारेकरता मानने को तयार नहीं थे वो तेज़ प्रताप यादव के सांद सेलफी लेने की चक्कर में ये भूल जाते थे कि कम से कम जिस काम के लिए तेज़ प्रताप पहुंचे हैं वो तो करने थे महुआ में हम लोगों ने पड़यास किया था और अभी हमने उसको पूंड करने काम किया मेडिकल कॉलिज जो अभी बन रहा है और परसासन से और सरकार से भी हम मांग करते हैं कि अपनी सरकार बने और फिर पूर्ण हम महुआ में जब चुन के आए तब और महुआ को जिला बनानेगा का तुनाओ लड़ना ही है यहाँ से ता क्या दिक्त है बाद आयो जिम्हाइए